बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
Shah Rukh Khan की फिल्म jawan का ट्रेलर रिलीज होने के बाद सिर्फ यही एक लाइन हर जगह छाई हुई है और सोशल मीडिया ने ट्रेलर की इस एक लाइन को Shah Rukh Khan की तरफ से Sameer Wankhede को दिया गया जवाब ही समझ लिया है। लेकिन
रुको जरा, सबर करो।
अब Shah Rukh के लिए Sameer Wankhede का जवाब भी आ गया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर jawan का ये वाला सीन काफी वायरल हो रहा है। तो चलिए बताते हैं आपको कि ये Shah Rukh Khan वर्सेस Sameer Wankhede की वर्चुअल खींचतान में क्या कुछ नया हुआ है और Sameer Wankhede ने ऐसा क्या कह दिया जिसे सोशल मीडिया ने उनकी तरफ से Shah Rukh को दिया गया जवाब समझ लिया है। हाय, मैं हूं Bhupinder Soni और आप देख रहे हैं Uncut. असल में Shah Rukh Khan की फिल्म jawan का ट्रेलर आने के बाद सोशल मीडिया पर जब Sameer Wankhede की बात होने लगी तो 31 अगस्त को ही शाम 6:30 बजे के करीब वानखेड़े ने एक ट्वीट किया जिसमें लिखा था, I have licked the fire and danced in the ashes of every bridge I have burned, I fear no help from you. बिल्कुल सही सुना, I fear no help from you. अब Sameer Wankhede ने जैसे ही ये ट्वीट किया तो सोशल मीडिया पर jawan फिल्म और Shah Rukh के फैंस ने इसे समीर की तरफ से Shah Rukh को दिए जवाब की तरह समझा। एक jawan एक्स नाम के ट्विटर अकाउंट होल्डर ने यहां तक लिखा कि वानखेड़े के इस ट्वीट में फायर का मतलब Shah Rukh Khan है। यानी कुल मिलाकर बात इतनी है कि Aryan Khan Case अब दोबारा से jawan movie trailer के रिलीज होने के बाद और इस Shah Rukh Khan वर्सेस Sameer Wankhede के झगड़े के दोबारा उठ खड़े होने के बाद चर्चा में आ गया है। 2021 में मुंबई में ड्रग्स ऑन क्रूज केस में Sameer Wankhede की अगुवाई में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी ने कुछ लोगों को रेड के दौरान गिरफ्तार किया था, जिसमें Shah Rukh Khan के बेटे आर्यन खान भी शामिल थे। इस केस में आर्यन खान को 20 दिन बाद जेल से जमानत मिली थी और बाद में आर्यन खान इस केस में इनोसेंट भी पाए गए थे। और अब आर्यन खान केस में ही Sameer Wankhede corruption charges face कर रहे हैं। उन पर आरोप है कि उन्होंने आर्यन खान को छोड़ने के लिए Shah Rukh से 25 करोड़ रुपए की रिश्वत की मांग की थी। खैर छोड़िए पुरानी बातें, jawan पर वापस लौटते हैं। Shah Rukh Khan की फिल्म का ट्रेलर रिलीज होने के बाद एक दिन में ही इसे यूट्यूब पर 3 करोड़ के करीब लोग देख चुके हैं और इस फिल्म का क्रेज कैसा है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि जैसे ही jawan की एडवांस बुकिंग ओपन हुई तो पहले 2 घंटे में ही इसके 41,000 टिकट बिक गए। यही नहीं, अमेरिका में भी एडवांस बुकिंग के जरिए ये फिल्म पहले ही 2 करोड़ रुपए कमा चुकी है और तब तो इस मूवी का ट्रेलर भी रिलीज नहीं हुआ था।
मुंबई में हुए इस हाईजैक ने पूरे देश में सनसनी मचा दी है।
जानकारों की माने तो Shah Rukh Khan ने इस फिल्म के लिए लगभग 100 करोड़ रुपए की फीस चार्ज की है, जबकि कुछ खबरों में यह फीस 40 करोड़ के आसपास बताई जा रही है। अब Shah Rukh Khan ने कितना पैसा चार्ज किया ये या तो भगवान जानते हैं या प्रोड्यूसर या फिर Shah Rukh Khan. हालांकि जानकारों का यह भी मानना है कि इस फिल्म को पहले ही दिन 50 करोड़ की ओपनिंग मिल सकती है, यानी ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड हिट साबित हो सकती है। लेकिन एक बात पर गौर करिए, jawan movie के ट्रेलर की इस एक लाइन ने इस फिल्म को फ्री में ही इतनी लाइमलाइट दिला दी जो बड़ी-बड़ी फिल्मों को पैसा खर्च करके भी नहीं मिलती।
बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर।
बाकी Sameer Wankhede वर्सेस Shah Rukh Khan पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और Shah Rukh के फैन हैं तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।